हेलो, नमस्कार, कैसे हैं आप? Magnet brains Hindi medium में मैं लाली वर्मा आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं। लेकर आई हूं आपकी पाठ्यपुस्तक दिगंत भाग एक, पाठ आठ, उतरी स्वप्न परी हरी क्रांति, जो कि लिखा है फणीश्वर नाथ रेणु जी ने। आज हम करेंगे इसी पाठ के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। जी हाँ, आप सबको पता ही है कि जो बहुविकल्पी प्रश्न होते हैं उनमें प्रश्न रहता है एक और विकल्प होते हैं चार। चार विकल्पों में से आपको एक सही विकल्प चुनना होता है, तभी जाकर आपको पूरा एक नंबर मिल जाता है। हम्म तो ये तो रही कि सही उत्तर चुना और तब एक नंबर मिला, लेकिन यदि गलत चुना तो प्रतियोगी परीक्षाओं में माइनस मार्किंग भी होती है, नेगेटिव मार्किंग हो जाती है। इसलिए प्रश्न को बड़े ध्यान पूर्वक आपको पढ़ना चाहिए, तभी जाकर विकल्प समझ में आते हैं। और एक बात बता दूं आपको कि जैसे अभी तो हम पाठ उतरी स्वप्न परी के MCQs कर रहे हैं, ठीक है, तो ये हमें पता है कि उसी पाठ से संबंधित प्रश्न है। लेकिन जब कभी कंप्लीट ओवरऑल जब हम पूरा रिवीजन करेंगे, अभ्यास करेंगे, तब कैसे ध्यान रखोगे? तब ऐसे ध्यान रखोगे कि आप हर एक पाठ की व्याख्या वाला Video, जो पहला Video होता है, बड़े ध्यान से सुना करो, समझा करो। समझ में आया बच्चों? क्योंकि तब जाकर कहीं हम हर एक प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। अब चलते हैं पहले प्रश्न की ओर, और ये है आपका पहला प्रश्न। उतरी स्वप्न परी हरी क्रांति के लेखक कौन हैं? बताइए। उतरी स्वप्न परी स्वप्न परी हरी क्रांति के लेखक कौन हैं? हम्म रामचंद्र शुक्ल, प्रेमचंद, फणीश्वर नाथ रेणु। तो आपने उत्तर दे दिया होगा रेणु, बहुत बढ़िया। अगला है, उतरी स्वप्न परी हरी क्रांति किस पुस्तक से संकलित है? अब ये जो उत्तर है उसको सोचिए और बताइए। ये तब आप जाकर उसका सही उत्तर दे पाओगे जब पहला Video आपने देखा होगा, लेखक परिचय को ध्यान से सुना होगा, रेणु जी के बारे में, उनकी रचनाओं के बारे में अच्छे से ध्यान दिया होगा। उतरी स्वप्न परी हरी क्रांति किस पुस्तक से संकलित है, किस पुस्तक से ली गई है? ये जो रिपोर्ताज है ये तो तो किस पुस्तक से लिया गया है, किस पुस्तक से संकलित है? पहला दिया है कितने चौराहे, दूसरा मैला आंचल, तीसरा श्रुत अश्रुत, चौथा इनमें से कोई नहीं। अब मुझे आप बताएं, किस पुस्तक से संकलित है उतरी स्वप्न परी हरी क्रांति? एनी गेसेस? कोई आइडिया? कितने चौराहे, मैला आंचल, श्रुत अश्रुत, इनमें से कोई नहीं। हम्म बताएं। श्रुत अश्रुत। अगला है मैला आंचल उपन्यास है। कैसा उपन्यास है मैला आंचल? पहला दिया है आंचलिक, शब्दों के अर्थ में बता दूंगी। दूसरा दिया है जासूसी, तीसरा ऐतिहासिक और चौथा इनमें से कोई नहीं। आंचलिक मतलब कि क्षेत्रीय, ग्रामीण अंचल का या किसी क्षेत्र विशेष का या किसी किसी ऐसे जगह वहां का लोगों के बारे में, वहां की आंचलिक स्थिति, अंचल के बारे में, क्षेत्र के बारे में, ठीक है। जासूसी तो आपको पता ही है, क्या है ऐसा कुछ रहस्यात्मक या फिर ऐतिहासिक है, हिस्टोरिकल है, या इनमें से कोई भी नहीं है। आशा करती हूं बहुत जल्दी आप लोग उत्तर चुन चुके होंगे। तो किसने दिया है इसका जवाब अपने नाम के साथ करो कमेंट कि तीसरे प्रश्न का, जैसे आप लिख सकते हैं तीसरे का क्या उत्तर है, ए, बी, सी या डी। यदि आपको लग रहा है कि इसका उत्तर है ए, तो सिर्फ आप ए लिख दीजिए, थर्ड के आगे ए, इस तरह से आप लिख सकते हैं ए, ए है। चलो देख लेते हैं, बिल्कुल सही जवाब। अगला, उतरी स्वप्न परी हरी क्रांति क्या है? क्या प्रश्न आया है, कौन से अंचल से है, किस तरह का है, क्या है, ठीक है। अब आया किस पर आधारित है, वो भी आ गया। अब यही आ गया है कि भाई ये है क्या, हम्म उतरी स्वप्न परी हरी क्रांति क्या है? कोई स्वप्न परी उतर कर आई है जो हरी हरी ड्रेस पहने हुए है, बहुत सुंदर सी, जैसे नहीं इतनी सुंदर सी आती हैं, आपने देखी होंगी बारबी डॉल टाइप, कुछ ऐसा है क्या या कुछ और है, किसके बारे में वर्णन है, कुछ ऐसा कुछ दिया है तो स्वप्न परी उतर आई है डॉल जैसी एकदम, या फिर कुछ और बात है, ड्राइंग नहीं आ रही है, ठीक है। तो क्या है, संस्मरण है, उत्तरी स्वप्न परी संस्मरण है जो स्मृतियों पर आधारित होता है, या फिर रिपोर्ताज है जो सत्यता पर आधारित हो जा होता है, जो वास्तविकता पर आधारित होता है, या कहानी है जो एक था राजा एक थी रानी, दोनों मर गए, खत्म कहानी। या फिर निबंध है नियमों में बंधा हुआ किसी एक विषय वस्तु का संपूर्ण वर्णन। विषय वस्तु मतलब कोई भी एक टॉपिक, ठीक है। उतरी स्वप्न परी हरी क्रांति क्या है? रिपोर्ताज। वेरी गुड, बहुत बढ़िया बच्चे, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। अगला, लेखक ने शोक का पर्याय किसे कहा है? अब शोक तो आपको पता ही है, शोक का अर्थ होता है दुख, ठीक है। तो इसमें से क्या कोई ऐसी नदी है जिसको दुख या शोक की नदी कहा गया है? पहला दिया है कोसी नदी को, दूसरा दिया है कमला नदी को, तीसरा दिया है गंगा नदी को, या चौथा इनमें से कोई नहीं। बताओ, लेखक ने शोक का पर्याय किसे कहा है? कोसी नदी, कमला नदी, गंगा नदी। हम्म, बिल्कुल बेटा, कोसी नदी को ही शोक, बिहार का शोक कहा है। आपको पता ही है कि जहां जहां से कोसी नदी गुजरती है वहां की खेतों की अच्छी खासी उपजाऊ काली मिट्टी सफेद बालू कणों में परिवर्तित हो जाती है। और लेखक ने कितने अच्छे से बताया था कि ऐसा लगता है जैसे संपूर्ण भूमि धरती, जैसे धरती की लाश हो और उस पर कफन उड़ाया गया हो। कोसी नदी जहां जहां से गुजरती है वहां की स्थिति, जनजीवन, वहां के लोग सब नरकंकालों की भांति नजर आते हैं। अब अगला, लेखक ने किसे माई भी कहा है और डायन भी? देखो, माई और डायन, माई का अर्थ आपको पता ही है, मैया या मां, और डायन तो आपको पता ही है, हाँ, जो सबको निगल जाए, सबको खा जाए, राक्षसी टाइप। तो लेखक ने किसे माई भी कहा है और डायन भी? कोसी, कमला, बलान, बागमती। तो जवाब आपने दे दिया होगा पहला कि कोसी नदी को ही लेखक ने माई कहा है। और आपको पता ही होगा कि इनका पहला जो उपन्यास था मैला आंचल, उसमें लेखक ने सिर्फ एक कल्पना की थी कि हाँ कभी कोसी बांध भी बनेगा, सब तरफ हरियाली भी छाएगी। वहां उन्होंने एक सकारात्मक सोच के आधार पर मैला आंचल उपन्यास का समापन किया था। उनके मित्र और जो भी पाठक थे बड़े हंसते थे कि कागजों पर बड़ी-बड़ी बातें करना आसान होता है, देखो जरा इन चेहरों को जो उदास हैं, जो मृत्यु के भय से आगे कदम भी नहीं बढ़ा रहे हैं क्योंकि उन्हें पता है कि अगले ही कदम हो सकता है उनकी भी मृत्यु हो। डायन के रूप में कहा था कि वो सबको निगल जाती है, सब तरफ दुख, चीत्कार, हाहाकार, त्राही त्राही मच जाती है। दूसरा परती परकथा जो उपन्यास है उसमें वो सब सच हो गया जो उन्होंने मैला आंचल में सिर्फ कल्पना की थी। याद है सुदामा, पाठ में एक सुदामा <laughs> अर्थात एक ऐसे गांव के ही व्यक्ति का जिक्र हुआ है जो चला गया था अपने गांव को छोड़कर, और जब आठ साल बाद लौटकर अपने गांव आता है तो चकित, क्या ये मेरा ही गांव है? नहीं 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 नहीं, ये मेरा गांव नहीं है, लगता है मैं किसी दूसरे स्टेशन पर आ गया। ठीक वही स्थिति थी उसकी जैसे सुदामा की। तो वहां उसके लिए माई शब्द यूज किया है, ठीक है, माई शब्द का प्रयोग किया है। तो कोसी नदी जब कुछ ऐसा था कि चारों तरफ शमशान की तरह छा जाता था, या यूं कहें कि काली मिट्टी भी सफेद बालू कणों में परिवर्तित हो जाती थी, लेकिन उसके बाद सब तरफ सही हो गया, तो उसको माई भी कहा है और डायन भी। विधाता की सृष्टि में ही उत्तम है, सर्वश्रेष्ठ है, का और खा दोनों। विधाता की सृष्टि में ही उत्तम है, सर्वश्रेष्ठ है, ग, का और खा दोनों क्या है? इनमें से कोई नहीं। तो विधाता की सृष्टि में ही सर्वश्रेष्ठ है कौन? मनुष्य। विधाता की सृष्टि में, रचना में और कृति में, ये जो सृष्टि है, संपूर्ण सृष्टि जिसमें मनुष्य को सर्वश्रेष्ठ माना गया है, क्योंकि मनुष्य ही सब कुछ कर सकता है। ऊंचे से ऊंचे पहाड़ को तोड़कर रास्ता बना सकता है, दीवार खड़ी भी कर सकता है तो दीवार गिरा भी सकता है। मनुष्य के पास बुद्धि है, बल है और वाणी है, ठीक है।
वहां धान और गेहूं की, पहला विकल्प है बालियां, ख मुर्की, गा शूरवीर या घा उपरोक्त सही। वहां धान और गेहूं की बालियां दिख रही हैं, आ रही हैं, बालियां ही सही जवाब। बालियां आप जानते हो ना, गेहूं या उसमें इस तरह की बालियां लगती हैं, मान लो इस तरह का ग्रीन ऐसे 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 बाल, और उन्हीं में दाने रहते हैं। देखा होगा आपने गेहूं या धान की बालियां, उनमें कुछ इस तरह के पतले पतले ऐसे बिल्कुल ऐसे भी होते हैं, है ना, इस तरह की गेहूं या बालियां रहती हैं, ठीक है। लेखक के लिए कोसी नदी क्या है? लेखक के लिए कोसी नदी क्या है? पहला, सिर्फ नदी ही है। लेखक ने कोसी नदी को सिर्फ नदी ही कहा है, या सिर्फ नदी ही नहीं माई भी है। लेखक फणीश्वरनाथ रेणु जी के लिए कोसी नदी सिर्फ नदी नहीं है बल्कि माई भी है, क्योंकि अब वहां की खेती लहलहा रही है। चारों तरफ दृष्टि फैलाते ही जहां तक दृष्टि जा रही है धान की फसलें लहलहा रही हैं, सबके चेहरों पर मुस्कुराहट है। क्या सिर्फ नदी ही नहीं माई भी है, या सिर्फ तालाब है, या इनमें से कोई नहीं? हम्म, सिर्फ नदी ही नहीं माई भी है, क्योंकि उसी के कारण अब गांव में चारों तरफ प्रसन्नता फैल गई है, प्रफुल्लता आ गई है, ठीक है। कोसी नदी परती के नक्शे को कितने भागों में बांटती है, बताइए। अब यहां दिया है कितने भागों में विभाजित करती है कोसी नदी। तीन असम भागों में, चार असम भागों में, दो असम भागों में, या उपरोक्त सभी। असम मतलब समझ रहे हो आप, जैसे मान लो ये है और इसको बिल्कुल दोनों को बराबर, तो सम यदि इस तरह से असम, एक ज्यादा विषम भी कहते हैं ना, ऐसा कुछ है। या यहां आपने देखा ही है कि बिहार, असम, तो वो है यहां स्थान, ठीक है।
कोसी नदी परती के कितने भागों में विभाजित करती है? तीन असम भागों में, चार असम भागों में, दो असम भागों में, दो। सोना उपजाने वाली काली मिट्टी किस रंग के बालूचरों में बदल जाती है? सफेद रंग के बालूचरों में। याद रखिएगा, अभी नहीं बता रही हूं। काले रंग के बालूचरों में, लाल रंग के बालूचरों में, या इनमें से कोई नहीं। सोना उपजाने वाली काली मिट्टी जब वहां से कोसी नदी गुजरती है तो कौन से रंग के बालूचरों में बदल जाती है? बताइए। सफेद, काले, लाल या फिर कोई नहीं? सफेद, क्योंकि तभी तो उसको क्या कहा था, कफन से उसकी तुलना की है। लेखक परती के किस रंग को बचपन से देखता आया है? परती, परती पर कथा, परती बंजर, जहां पर कुछ भी उपजाऊ नहीं है, कोई फसल नहीं है, वहां के लोग, हमने देखा था ना बेटा, पहला वीडियो आपने देखा, व्याख्या वाला जरूर देखिएगा, पहला वीडियो जिसमें व्याख्या की गई उसको जरूर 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 देखिएगा, तभी आपको कोसी नदी की वास्तविकता के बारे में पता चलेगा। वैसे हाँ, आप बिहार राज्य से ही हैं, पहले भी आपने बिहार की कोसी नदी के बारे में सुना होगा। इस पाठ को सुनकर, पढ़कर और देखकर और अच्छे से पूरी संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। लेखक परती के किस रंग को बचपन से देखता आया है? पहला, उदास और मनहूस सांवले रंग को। बताइए किस रंग को? उदास और मनहूस सांवले रंग को, या फिर उदास और मनहूस काले रंग को, या उदास और मनहूस बादामी रंग को, या इनमें से कोई नहीं। जिक्र किया था बहुत अच्छे से लेखक ने, परती के किस रंग को देखता आया है? किस रंग को? मनहूस सांवले रंग, मनहूस काले रंग, मनहूस बादामी रंग, या कोई नहीं। मनहूस बादामी रंग को स्पष्ट किया था उन्होंने। मैलिग्नेंट मलेरिया से कितने समय में लोगों की मृत्यु हो जाती है? पहला दिया है आधे घंटे में, दूसरा दिया है डेढ़ घंटे में, तीसरा दिया है एक घंटे में, और चौथा उपरोक्त सभी। कितने समय में लोगों की मृत्यु हो जाती है? कितने समय में? यदि किसी को ये बीमारी हो गई तो कितने समय में उसकी मृत्यु हो जाती है? कितने समय में वो व्यक्ति मृत्यु को प्राप्त हो जाता है? लेखक ने स्पष्ट किया था कि यदि किसी को यह बीमारी हो गई है तो महज इतने ही समय में वो मृत्यु को प्राप्त हो जाएगा। कितने समय में? आधे घंटे में, डेढ़ घंटे में, एक घंटे में, या कुछ भी, आधा घंटा भी हो जाता था, डेढ़ घंटा भी, एक घंटा। तो यहां पर आप सही जवाब देंगे डेढ़ घंटे में। सिर्फ डेढ़ घंटे के अंदर अंदर यदि किसी को यह बीमारी है तो व्यक्ति बच नहीं सकता था, व्यक्ति को मृत्यु अपना ग्रास बनाकर ही छोड़ती है। अगला, लेखक के रिपोर्ताज का क्या शीर्षक है? रिपोर्ताज का शीर्षक क्या है? पहला, डायन कोसी। दूसरा, जीवनदायी कोसी। तीसरा, पापनाशनी कोसी, या इनमें से कोई नहीं। लेखक ने एक रिपोर्ताज लिखा था जिसका शीर्षक उन्होंने दिया था, जो कि इन्हीं में से एक है। डायन कोसी है, जीवनदायी है, पापनाशनी है। नाशनी मतलब यहाँ नाश, नाश के लिए है तो नाशनी भी कह सकते हैं आप, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो लेखक ने जिस शीर्षक के साथ अपना रिपोर्ताज लिखा था उसका नाम था डायन कोसी, जो सबको निगल जाती है, जो सबको खा जाती है। लेखक अप्रतिम होकर क्या जवाब दिया करता था? आजादी की दूसरी सुबह, आजादी की सुबह, आजादी की पहली सुबह, या इनमें से कोई नहीं। जब कभी भी उनसे कुछ पूछा जाता था कि अरे ये क्या है, पेपर पर लिखना आसान है, तुम यूं लंबी चौड़ी बातें लिखते हो, कभी सपने में भी सोचा है? तो लेखक क्या कहते थे कि जब आजादी की पहली सुबह होगी ना, तब सब कुछ बहुत अच्छा हो जाएगा। तो मेरे बच्चों, इस तरह से आपने देखा उतरी स्वप्न परी हरी क्रांति के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और भी यदि आपके मस्तिष्क में प्रश्न उठ रहे हैं तो आप निसंकोच हमसे पूछिए, हम आपको जवाब देंगे और इसी तरह से आपको हर एक विषय की एजुकेशन प्राप्त होती रहेगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। Bye, thank you so much.